जो कि उसने अपने पिता की मृत्यू के बारे में सुना अग्दम से इसका बरगा पता लगा तो उसे दुख से कुछ हो गया क्या हो गया वो एक बार इस फ्रेजल वाप के अंदर देखते हैं देखो भई कैरी आउट का मतलब तो होता है कोई चीज को फोलो कर देना एक्जीक्यूट कर देना किस सेंस में यह वर्डियूज होता है ओबे करना किसी के रूल को या को एक्जीक्यूट कर देना कहते विया याद कैसे करोगे मैंने याद किया था कैरी आउट दी ओडर्स कैरी आउट दी ओडर्स मैंने बार बार यह बात अपने आपको बोली कैरी आउट दी ओडर्स भई अपने आप ही याद हो गया इस तरके जे लिंक किया था ठीक है तो कैरी आउट दी ओडर्स तो कैरी आउट तो नहीं होना था भई कोई चीज फोलो थोड़ी उसने कोई चीज माननी थोड़ी वह तो दुख से गुस्टे से पागल हुआ होगा अब कैरी आउट नहीं हो सकता तो ओलत आप भी नहीं हो सकता यह ऑप्षिंग इसके बाद बारे आई केरी ओन की देखो कैरियों क्या होते है कैरी ओन तो हम कहते हैं कि बंदा खाना ओगया ना कहाना वगयरा खा रहा हम एक दम से उसके फिझां केरिए उन खाले-खाले से बाद में आज़ता हूं तो उस सेंस में कहरी ओन का मतलब होता है जी तू कंटीनू सम्टिंग जब आप किसी चीज को क्या करते हो जी कंटीनू करते हैं कई बार हम कहते हैं पढ़ाई में काफी गया पांक-चे महीने से मैंने पढ़ाई नहीं कि अब मैं दुबारा to continue something तो बच्चो तीन option हट गए तो अब एक option बचा और वही इसका answer था carried away by carried away का by का मतलब होता है अपने उपर से control खो देना ठीक है अपने उपर से control खो देना अब आप वो control कैसे खोगे बच्चो आप वो control कैसे खो सकता है कोई बंदा वो बंदा या तो खुशी से अपने उपर control को सकता है जी या फिर वो दुख से गम से भी अपने उपर control को सकता है ठीक है तो वह इसका क्या मीनिंग था इसका मीनिंग यही था कि उसने दुख से अपने उपर control खो दिया जब उससे अपने पिता के बारे में पता चला वह carried away इसको याद कैसे करोगे आपने सुना भी होगा कैरी का मतलब होता है साथ लेकर जाना है ले जाना हम कहते हैं इसे कैरी कर लो इसे ले चलो या फिर ले जाना अवे का मतलब दूर मैंने ऐसे याद करा था जी कोई एक बंदा दूसरे बंदे के लिए कहा रहा है कहता है कैरी इसको कैरी कर ले दूर ले जा काँ ले जाना अवे अवे यादि दूर ले जा क्यों दूर ले जा भाई क्योंकि इस ने अपना आपा खो दिया है ऐसा नहीं हो ता कहें बड़ाई जगडा वगारा हो एक आदमी दूसरे पकड़ के ले जाता है अभी इसने आपा घो रहरे इस तरीके से लिंक किया था जो था बच्चों एक्सट में क्या आना था दे शुड डेश ओल स्टॉक इन ओरर टू इंक्रीज़ वह उन्हें न अपने ओल स्टॉक को कुछ करना चाहिए किसलिए सेल को इन्क्रीज़ करने के लिए तो देखो कास्ट अवे कास्ट अवे तो अकेला थैक्ट दिया किसी चीज को दूर कर दिया थ्रोवे या फिर क्या आई इसमें फ्रेजल बाब क्या मिलिंग था इसका थ्रोवे याँ कास्ट ओवे का मतलब होता है isolated कर दिया या फिर ध्रोवे कर दिया याद करने की बारी आई तो कैसे याद रखो फोगे बहए पुराणे जमाने में आपने भी सुना था, कास्ट पोच के डिस्क्रिमिनेशन करते थे, जो की गल्च चीज थी, मैंने इस तरीके छे लिञ्क्प किया था, कि कास्ट पोच के उसे अवे कर दिया, यानि उसे अलग कर दिया, throw away कर दिया isolate कर दिया इस तरीके से याद किया था जी उसके अलावा होता है जी कास्ट डाउन का मतलब होता है जी reject कर देना कास्ट डाउन का क्या मतलब होता है कास्ट डाउन का मतलब होता है reject कर देना या फिर remove कर देना कास्ट डाउन का मतलब होता है जावाई कास्ट पूछ के उसे डाउन दिखाते थे और उसे निच्छा दिखाने के लिए रिजक्त कर दें बीसिकली इस तरिके से लिंक करके याद किये थे वर स्कुराने ठीक है नन औफ्दि अबव रट गया ये भी रट गया ये भी हट गया बचा क्या कास्ट और बचा इ मैंने उसी कास्ट से लिंक कर लिया तर मैंने याद के लिए था ओफ कहता है एक आदमी के उपर कई सारे मुकदमें थे तो फिर पुलिस वाले ने क्या क्या उसकी कास्ट पूचके सारे मुकदमें ओफ कर दिए क्यों कर दी हो सकता है भई सेम कास्ट को से फेवर देनी सिर्फ याद करने के लिए होता है कास्ट ओफ का मतलब क्या होता है कास्ट ओफ का मतलब ही होता है जी रिमूव या फिर रिलीज कर दिया से रिलीज कर दिया और ओपो से रिमूव कर दिया फिर रिलीज कर देते हैं क्या आना था दे शूड कास्ट ओफ ओल स्टॉक इन ओडर तो इंक थीक है मिलते हैं नेक्स सेट के अंदर थेंक यू स्टूडेंट्स